औस्टेलिया के एक मस्जिद में गोल्ड कोस्ट मस्जिद औस्टेलिया के इस मस्जिद का नाम है और उस मस्जिद के बाहर गेट के पास किसी ने सुवर का कटा हुआ सर और दिल एक पैकेड में लपेट कर फेग दिया और मस्जिद के बाहर ठीक गेट से जहां लोग इंट्र मज गया और उसके बाद जितने भी ऑस्टेलिया में मस्जिद है वहां पर आज पास लोग धियान देने लगे खयाल करने लगे कि यह हाथसा जो हुआ है वह यहां भी नहीं इस तस्वीर में आप देख सकते हैं और थोड़ा सा वीडियो भी मैं आपको दिखा रहा हूं कि जो कुछ हुआ है यह सब कुछ हुआ है ठीक जुमे के नमाज से दो गंटे पहले दस बच के 45 मिनट पे यह सब कुछ हुआ है जिसको लेकर ऑस्टेलिया का ही एक न्यूज है जिसका नाम है आपको मैं दिखा रहा हूं SBS News इसने क्या लिखा है आप देख लिजिए इसे पढ़ सब कोश्ट मस्की सौप मुस्लिम लीडर मतलब वहां जब यह सब देखा गया इस नाजारे को देखा गया जो कि इसलामोफोबिया पूरी दुनिया में चल रहा है जो आप जानते है उसके बाद जो वहां के लोग थे जो मुस्लिम स्कॉलर थे जो मुस्लिम के जो धर्म जाता है क्योंकि वो जिस तरीके का जानवर है उसे हराम माना जाता है इसके बारे में ज्यादा कुछ नहीं बताऊंगा आपको उसके बाद यहां लिखा गया है आप इक अच्छा कलर माना गया आप इस बात को अच्छी तरीके से समझ सकते हैं और उसके बाद यहां पे खबर ये आ रहे हैं कि एक लड़की को पुलीस ने गिरफतार किया जो कि 20 साल की लड़की थी कुइंस लैंड पुलीस है वहाँ पे जिसने अरेश्ट किया है 20 साल की लड़की को जो इसे काम में इंड़ॉल्ड थी और इस मस्जिद का नाम गोल्ड कॉस्ट मस्जिद बताया जा रहा है आप मस्जिद वीडियो में भी देख सकते हैं वीडियो मैंने आपको थोड़ा से दिखाया है लेकिन तस्वीर देखकर आप समझ सकते हैं कि यहां पे किस तरीके का हर्गत जो है वो किया गया अब इसको पताये जा रहा है कि उस लड़की को कोट ले जाए जाए जाएगा 11 नवंबर को उसे कोट ले जाए जाए जाएगा और उसके बाद मामला जो है वो सामनी आएगा कि यह सब किस लिये हुआ किस वज़े से हुआ किस ने यह सब किया है यह सब कुछ पता चेलेगा आपकी क्य अगले वीडियो